हाय एवरीवन, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। और मैं sarla intuitive tarot reader में फिर से एक रीडिंग लेकर आ गई हूँ और इस रीडिंग का थीम है कौन से ईश्वर की कृपा आपके ऊपर हो रही है, ठीक है। आ, मतलब यहाँ पर कौन से ईश्वर हैं आ, जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहे हैं, गाइडलाइंस दे रहे हैं, ओके। और मतलब बहुत कुछ चीज़ों को समझने की, जानने की, ओके, वक्त को बदलने की, डेस्टिनी पर काम करने की, आ, इन सब चीज़ों में जैसे हेल्प कर रहे हैं वो, ओके। वो कौन है मैं रीडिंग में देखने की कोशिश करूंगी, ओके। मोस्टली यहाँ पर सभी को पता होगा, लेकिन मतलब बहुत कुछ ऐसा होता है जो हमें नहीं पता होता है, ओके। और यहाँ पर मैं बताना चाहती हूँ कि इसमें जैसे कहते हैं ना कि धर्म का कुछ भी नहीं है, ठीक है, सब अपने अपने धर्म से आप ले लेना, ठीक है। और ये टाइमलेस रीडिंग है और पिक ए कार्ड रीडिंग है, इसमें से आपको एक कार्ड चूज करना है बिल्कुल पीस से, शांति से, ओके। और इसका टाइम मैं अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, वहां से आप देख सकते हो, ओके। और thank you, thank you so much video को लाइक करने के लिए, comments करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए। और जिसे भी पर्सनल रीडिंग चाहिए, मैंने अपना WhatsApp number description box में मेंशन कर रखा है, वहां से आप देख सकते हो, ओके। पर्सनल रीडिंग जो होती है उसकी फीस होती है, चार्जेस होते हैं, पेड होती है, ठीक है। और thank you, मैं अगेन बहुत सारा ग्रेटिट्यूड यहाँ पर आपको पे करना चाहती हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको पाइल बताना चाहती हूँ, ये है पाइल नंबर वन, कौन से ईश्वर की कृपा आपके ऊपर हो रही है। Pile number one, opening to discovery. Number से भी जाते हो, जा सकते हो आप। नंबर है इसका थर्टी फोर, ओके। नंबर है thirty four, opening to discovery. And pile number two है, कार्ड नंबर है इसका one and earth magic. Pile number two, earth magic, okay. Video को पॉज करके आप आराम से, तसल्ली से आप आ, अपनी पाइल को चूज कर सकते हो। नहीं करना चाहते हो, पाइल पे नहीं जाना चाहते हो, पूरी रीडिंग देखो, जो सिचुएशन से मैसेज रेजोनेट हो रहे हैं उसे रख लो, जो नहीं होता है उसे जाने दो, वो किसी और के लिए होंगे, ओके। तो मैं चलती हूँ पाइल नंबर वन की तरफ, ओपनिंग टू डिस्कवरी पर। हाय पाइल नंबर वन, तो जिसने भी ये card number thirty four, okay, opening to discovery का कार्ड चूज करा है, उसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। और पाइल नंबर वन, प्लीज वीडियो को लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करना। और जिसे भी पर्सनल रीडिंग चाहिए, मैंने अपना WhatsApp number description box में मेंशन कर रखा है, वहां से आप देख सकते हो, ओके। तो कौन से ईश्वर की कृपा आपके ऊपर हो रही है, मैं यहाँ पर आपको एक बात बताना चाहती हूँ। पाइल नंबर वन, आप यूनिवर्स से बहुत ज़्यादा कनेक्ट हो, ठीक है। आप एक स्टार सीड्स भी हो सकते हो, दूसरों से बहुत डिफरेंट हो सकते हो, दूसरों से आपकी ऊर्जा काफ़ी अलग है यहाँ पर, ओके।
आपके अंदर मतलब एक ऐसी आ, हमेशा ऐसी हर चीज को जानने की, समझने की एक ऐसी जिज्ञासा रहती है, जैसे उत्सुकता रहती है कि कुछ नया करना, कुछ बेहतर करना और आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ना। लेकिन अभी तक मैं सच बताऊं ना कि एक वो आपकी जिज्ञासा, आपकी वो जागरूकता है ना, जैसे नया करना, नए आगे अपने जीवन में डिस्कवरी करना, नई नई खोज करना, जैसे उसके सारे रास्ते यहाँ पर बंद थे, लेकिन यहाँ पर अब आपको जैसे उसका, उस जैसे कहते हैं ना कि उस रास्ते की, ठीक है, आपको यहाँ पर चाबी दी जा रही है, अब की आपको मिल रही है यहाँ पर, ताकि आपके अंदर जो किसी भी चीज का नया कुछ करना है, बहुत चीजें जैसे अब अंदर आपके अंदर से फूटेंगी, वो बाहर की तरफ यहाँ पर आएंगी। ओके, जैसे आप है ना, मतलब किसी एक, जैसे आप गहराई में जाकर और आप ऊपर की तरफ अब आप, आप आ रहे हो यहाँ पर। बहुत सारी चीजों को जैसे अब जो भी आपने अपनी लाइफ में पास्ट में जो भी एक्सपीरियंस करा है, देखा है, अनुभव लिया, उसके आधार पर मैं सच बताऊं ना, उसके आधार पर आप बहुत शाइन करने वाले हो। बहुत नॉलेज है, ज्ञान है आपके अंदर और एक बहुत बड़ी ग्रोथ की तरफ यहाँ पर जा रहे हो। आपकी नॉलेज, आपका ज्ञान ही जैसे आगे बढ़ने के रास्ते खुद यहाँ पर बना रहा है। ठीक है, पाइल नंबर वन, कौन सी ईश्वर की कृपा आपके ऊपर यहाँ पर हो रही है? पाइल नंबर वन, आप तो खुद ही एक स्टार सीड्स हो। मैं सच बताऊं ना, यूनिवर्स से बहुत एक ऐसा कनेक्शन है ना आपका कि यूनिवर्स आपको मतलब जैसे कहते हैं ना कि शाइन करते हुए देखना चाहता है, चमकते हुए देख, देखना चाहता है आपको, जैसे आपको एक स्टार की तरह यहाँ पर देखना चाहता है। यूनिवर्स की बहुत बड़ी ब्लेसिंग्स है आपके ऊपर पाइल नंबर वन। ओके, जिसकी वजह से आपके जैसे कहते हैं ना कि अब आपके अंदर जो भी, जो भी मतलब सच बताओ ना, आपके सबकॉन्शियस माइंड में जो भी आइडिया आ रहे हैं, जो भी क्रिएटिविटी आ रही है, उस, उसको जैसे उसकी वजह से आप अपनी जर्नी में बहुत आगे की तरफ यहाँ पर जा रहे हो। ओके, और मतलब आप, मैं सच बताऊं ना, फ्यूचर में आप बहुत शाइन करने वाले हो। ओके, जैसे आप है ना, आपके अंदर से कुछ पनप रहा है, कुछ फूट रहा है और आप काफी काफी नई नई चीजों को आप जैसे जन्म दे रहे हो। आपके अंदर से कुछ चीजें ऐसी निकल रही, मैं सच बताऊं ना, वो आपकी क्रिएटिविटी, आपकी सोच, आपके विचार वो नए हैं, नए लेवल पर आप आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ रहे हो। जैसे जो भी चल रहा है उससे एक स्टेप आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ रहे हो। ओके, ये बहुत बड़ी डिस्कवरी है आपकी, बहुत बड़ी आ, मतलब एक, एक जर्नी है आपकी जहां पर नई चीजों को आप जन्म देने वाले हो। पाइल नंबर वन, ये यूनिवर्स की वजह से है। ओके, ये यूनिवर्स आपको बहुत बहुत उच्च लेवल पे आपको देखना चाहता है। पाइल नंबर वन, यहाँ पर मैं कार्ड से देखूँगी। Thank you universe, thank you, thank you, thank you so much. Pile number one, कौन से ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है? Pile number one, okay, magician. Pile number one, कौन से ईश्वर की कृपा आपके ऊपर यहाँ पर बनी हुई है? मैंने क्या बोला आपको यहाँ पर, आप तो खुद ही एक स्टार सीड्स हो, आप तो बहुत ज्यादा ब्लेस्ड हो। यूनिवर्स ने आपको, जैसे कहते हैं ना कि मैं सच बताऊं ना, यूनिवर्स ने आपको आ, हर चीज से नवाजा है आपको, ठीक है। यूनिवर्स ये चाहता है कि आपके भविष्य में आपके पास किसी भी तरह की कोई कमी ना हो। यहाँ पर ये मैजिशियन को देख रहे हो, इस मैजिशियन के पास सब कुछ है, अच्छा माइंड है, अच्छी हेल्थ है, इसके जीवन में हार्मनी है, ठीक है, एक ऐसी पावर है, एक ऐसी शक्ति है जो यूनिवर्स की तरफ से आपको मिली हुई है। यहाँ पर जैसा चाहो आप अपनी लाइफ को वैसे वहां पर क्रिएट यहाँ पर कर सकते हो, ओके। मतलब यहाँ पर मैं सच बताऊं ना, आपका जो आ, आप मतलब यहाँ पर क्या ओपन हो रहा है आपके अंदर से, क्या खोल रहे हो आप अपने अंदर से, आपके अंदर आप बहुत अच्छे मैनिफेस्टर हो, इसीलिए यूनिवर्स आपकी इतनी जल्दी आ, जो भी आप मैनिफेस्ट करते हो वो बहुत जल्दी मैनिफेस्टेशन आपका हो जाता है। यूनिवर्स तक बहुत जल्दी आप पहुंच जाते हो क्योंकि आप ब्लेस्ड हो। आपके ऊपर है ना सूर्य देवता की भी असीम कृपा है, बहुत ज्यादा बैलेंस रहते हो, इसीलिए आप जो भी मैनिफेस्ट करते हो वो मैनिफेस्टेशन वर्क करता है। पाइल नंबर वन, बहुत ज्यादा फ्यूचर के लिए मैं ये कार्ड देख रही हूँ, ठीक है, ये पास्ट के लिए नहीं है, ये फ्यूचर के लिए है। कौन से ईश्वर की कृपा आपके ऊपर हो रही है, एक तो यूनिवर्स और सेकेंडली मैं यहाँ पर ये भी देख रही हूँ सूर्य देवता। मुझे ऐसा लगता है कि आप सूर्य देवता की काफी प्रेयर करते हो, मतलब उनको सूर्य जल अर्पण देते हो, ठीक है, और आपका येलो कलर फेवरेट हो सकता है, ओके। और काफी आप जितने स्पिरिचुअल हो ना, जितने आध्यात्मिक हो, उतने ग्राउंडेड भी हो आप। यहाँ पर जो ग्राउंडेड होते हैं वो आध्यात्मिक भी होते हैं। जो जितना मटेरियलिस्टिक चीजों में लगा हुआ रहता है, अगर वो अपनी आध्यात्मिक जर्नी, अपनी प्रोफेशनल लाइफ, अपनी पर्सनल लाइफ को बैलेंस कर लेता है, तो उससे अच्छा इंसान कोई हो नहीं सकता इस अर्थ पर, ठीक है। आपके पास जैसे कहते हैं ना कि आ, कौन से ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। ईश्वर की कृपा मैं सच बताऊं ना तो यहाँ पर तो आ, कृपा मैं ये कुछ ऐसी देख ही नहीं रही हूँ कि जहां पर आपके ऊपर कृपा ना हो। जिस बंदे के पास सब कुछ है, जो यूनिवर्स से जो मांगे है, अपने ईश्वर से जो मांग रहा है वो उसे दिया जा रहा है, इससे बेहतर और क्या होगा। आपकी डेस्टिनी में, सच बताओ ना, आपकी डेस्टिनी में, आपकी किस्मत में ये सब लिखा हुआ है जो अब आपको यहाँ पर मिलने वाला है या मिल भी चुका है किसी किसी को यहाँ पर।
ओके, आप मैजिशियन हो, जैसे कहते हैं ना कि मैजिशियन क्या होता है कि वो अपनी अपनी क्रिएटिविटी से, अपने हुनर से, है ना, वो कुछ भी अपनी लाइफ में मैजिक कर सकता है यहाँ पर। तो आपके ऊपर ईश्वर की ऐसी कृपा है, यूनिवर्स की ऐसी कृपा है कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आप अपने आ, अपने जीवन को कैसा बनाना चाहते हो, बैलेंस रहो, मैनिफेस्ट करो और जो चाहते हो वो क्रिएट आप यहाँ पर करो। यूनिवर्स ने तो जैसे आपको सब कुछ दे दिया है, ओके, वो सब कुछ दे चुके हो आपको, अब आपको बैलेंस रहकर, ठीक है, और जो भी आपके पास है, जैसे अब ये ये क्या है, ये आपके अंदर अभी तक जैसे अंदर छुपे हुए थे, आप बहुत इमोशनल हो, बहुत क्रिएटिविटी है आपके अंदर, बहुत नॉलेज है, ज्ञान है आपके अंदर, लेकिन ये अभी तक छुपा हुआ था, ठीक है। यूनिवर्स अब इसको बाहर लेकर आ रहे हैं, ओके। ये एक बहुत पावरफुल कार्ड है मेजर अरकाना का कार्ड से यहाँ पर, क्योंकि आप नंबर वन हो, ब्लेस्ड हो बहुत ज्यादा। कैसे कैसे अपनी जैसे मुझे ऐसा लग रहा है आप बहुत ज्यादा जिद्दी भी हो, जिस काम को ठान लेते हो ना कर कर रहते हो आप यहाँ पर। ये एक ऐसी, जैसे कहते हैं ना कि आप मेंटली बहुत स्ट्रांग हो, आप बहुत ज्यादा क्लियर भी हो, जो ज्यादा जितना बैलेंस रहता है क्लियर रहता है। यूनिवर्स तक उनकी मैनिफेस्टेशन, उनकी विश बहुत जल्दी पहुंचती है। Pile number one, okay, seven of cups, pile number one, ये आ गया आपका पास्ट का कार्ड, ठीक है। पास्ट में सच बताओ ना, ये क्यों रुका हुआ था अभी तक, जो मैंने बोला ना आपके ऊपर, ये क्यों रुका हुआ था? ये इसीलिए रुका हुआ था क्योंकि आपको समझ ही नहीं थी आपकी, आपके अंदर क्या आ, मतलब क्या क्या कितने आप ब्लेस्ड हो, सच बता रही हूँ, कितने आप ब्लेस्ड हो, कितना आप ईश्वर के नजदीक हो, यूनिवर्स के नजदीक हो आप, ठीक है। आप जैसे कहते हैं ना कि मुझे ऐसा लग रहा है कि आप जहां आपको मतलब आप, मैं सच बताऊं ना, ब्लॉकेज आपके अंदर बहुत थे, या बहुत सब चीजों के आपके बहुत सारे सपने थे, पर्टिकुलर एक सपना नहीं था आपका, बहुत कुछ एकदम बहुत जल्दी आप अचीव करना चाहते थे, लेकिन कंफ्यूजन है ना, बहुत बड़े बड़े सपने थे आपके, बहुत बड़े बड़े ड्रीम थे आपके, जो यूनिवर्स से आप मांग तो रहे थे, लेकिन आपको उसका सही तरीका, वो सही रास्ता आपको पता नहीं था, पाइल नंबर वन। लेकिन नेगेटिविटी होने के अंदर, आपके ब्लॉकेज होने की वजह से, ये सब जो आपके अंदर कुदरती आप ब्लेस्ड हो, ये कुदरती आपके अंदर है, तो वो सब चीजें जैसे कहते हैं ना कि वो ब्लॉकेज होने की वजह से जैसे वो बंद पड़ी थी, जैसे उनके अंदर जंग लगा पड़ा हुआ था, क्योंकि ब्लॉकेज आपके अंदर थे। सॉरी, जो रीडिंग में निकल रहा मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ कौन से ईश्वर की कृपा है आपके ऊपर, ये टोटली यूनिवर्स से आप कनेक्ट हो, आप एक स्टार सीड्स हो, ठीक है। आप बहुत ज्यादा ब्लेस्ड हो, बहुत नॉलेज है, ज्ञान है, लेकिन अभी तक सही रास्ता ना मिलने की वजह से, सही गाइडलाइंस ना मिलने की वजह से जैसे आप घूम रहे थे चारों तरफ, बड़े बड़े सपने थे, बड़ी बड़ी सोच थी आपकी, लेकिन यहाँ पर मैं सच बताऊं ना, कि जब हम परमात्मा की तरफ चले जाते हैं, यूनिवर्स क्या होता है, ईश्वर क्या होता है, परमात्मा क्या होता है, सब कुछ छोड़कर जैसे हम अपना फोकस, अपना ध्यान, हम अपना समय, ऊर्जा जैसे ईश्वर की तरफ हम लगा देते थे, ठीक है, तो वहां पर हमारे अंदर जैसे कहते हैं ना कि एक बहुत सारे चेंजेस होने लगते हैं और वो चेंजेस होने की वजह से, ठीक है, हमें फिर सही गलत की हमें समझ में आ जाती है, समझ पता चल जाता है, हमें अनुभव होने लगते हैं, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग्स है आपके ऊपर, जो इतनी भटकन होते हुए भी, इतनी दुविधा होते हुए भी आप ईश्वर तक पहुंच गए हो। यूनिवर्स जैसे आप, आपके अंदर जो भी, सच बताओ ना, आपको है ना, वो आपके, आपकी सक्सेस की, आपकी ग्रोथ की, आपके नॉलेज की आपको चाबी नहीं मिल रही थी अभी तक, है ना, लेकिन यहाँ पर अब आपकी चाबी मिल चुकी है। आप नंबर वन कहलाने वाले हो, पाइल नंबर वन, ओके। आपके पास वो पावर है, यूनिवर्स ने आपको तो इतना ब्लास्ट कर दिया है कि आप सोच भी नहीं सकते हो। अब जो भी मतलब जितनी भी आपके अंदर नेगेटिविटी, ब्लॉकेज, कंफ्यूजन, दुविधा थी, वो सब हट चुकी है, ताकि आप यूनिवर्स से जो आप जब तक कंफ्यूजन रहेगा, नेगेटिविटी रहेगी, इनबैलेंस रहेंगे, कंफ्यूजन रहेंगे, क्या चाहिए, कैसे करना है, क्या करना है, तब आप मैनिफेस्ट नहीं कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर सब कुछ क्लियर हो चुका है आपका, okay. Four of pentacles and page of pentacle, yes. मुझे ऐसा लग रहा है ना पाइल नंबर वन आप है ना आ, बहुत ज्यादा जैसे सोच विचार है ना, आ, जैसे किसी बात को आप सच बताओ ना, किसी बात को आप दिल से है ना निकाल नहीं पा रहे थे, या दिमाग है ना, दिल और दिमाग, ये सब चीजों का आपका बैलेंस नहीं बिठा पा रहे थे। लेकिन जब हम जब हम अपने आप को समझ जाते तो बैलेंस बहुत अच्छे से बिठाने लगते, और जिस जो भी हमारा सपना होता है, ठीक है, जो भी हम अचीव करना चाहते हैं, फिर वो हम अचीव कर लेते हैं, ओके। एक यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स इस, इस कदर आपके ऊपर है ना, मैं सच बताऊं, यूनिवर्स आपको बहुत ज्यादा आपकी वो दिल की बातों को भी समझते हैं, मन की बातों को भी समझते हैं, और वो उन्होंने जैसे कहते हैं ना कि आपको आपकी क्रिएटिविटी, आपके अंदर आप कितने ब्लेस्ड हो, कितने आप आ, मतलब मैं सच बताऊं, आप बहुत ज्यादा ग्राउंडेड भी हो, ओके। और पहले आप शायद ग्राउंडेड नहीं थे, पाइल नंबर वन ग्राउंडेड नहीं थे आप यहाँ पर, इसीलिए मुझे ऐसा लग रहा है ना आपकी आ, आपकी लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, ठीक है। एक तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आपकी लाइफ की क्या, फाइनेंशियली, फाइनेंशियली ब्लॉकेज आपके अंदर बहुत थे, स्पिरिचुअल ब्लॉकेज बहुत थे आपके अंदर।
दिल और दिमाग में इनबैलेंस की ऊर्जा थी, लेकिन यहाँ पर मैं सच बताऊं कौन से ईश्वर की कृपा हो रही है। यूनिवर्स आपको इतना ब्लास्ट कर रहे, इतना ब्लेस्ड कर रहे हैं कि जहां पर आप अभी तक सोच रहे थे कि अवेयरनेस कैसे आएगी, है ना, ग्रोथ कैसे आएगी, ओके, मैं आध्यात्मिक जर्नी पर कैसे मैं आगे बढ़ूंगा, तो उसे आप यूनिवर्स ने जैसे आपकी दिल दिमाग की बातों को सुना है यहाँ पर, ओके, और आपको पहले तो वो बैलेंस करा है, दिल और दिमाग से बैलेंस किया है, और तब यहाँ पर यूनिवर्स ने आपको वो अपॉर्चुनिटीज दी है, वो ब्लेसिंग्स दी है, जिसकी वजह से आपके जीवन की जो भी दुख दुविधा है, परेशानी है, ठीक है, उसे आप सोल्व यहाँ पर कर सको। पहले आप शायद आप आपका समय सोच विचार में ज्यादा जाता था, कंफ्यूजन में जाता, कैसे अचीव करना है, क्या करना है, लेकिन अब नहीं है यहाँ पर, अब नहीं है। अब यूनिवर्स ने जैसे कहते हैं ना कि आपको बैलेंस कर दिया है, तो आपको क्लियरिटी है, सच्चाई आपको पूरी क्लियर यहाँ पर नजर आ रही है, ठीक है। आपको पता है कि कहाँ मेरी ऊर्जा लगानी है, किस वक्त में लगानी है, क्या मुझे अचीव करना है, क्या मेरे सपने हैं और उन्हें कैसे हासिल करना है, और इसलिए वो आप अचीव भी कर रहे हो। Okay, pile number one, and मैं यहाँ पर ओशो से देखती हूँ। Thank you universe, thank you so much, thank you, thank you so much. Okay, moment to moment and laziness and the source. Okay, कौन से ईश्वर की कृपा आपके ऊपर हो रही है यहाँ पर? आ, सबसे बड़ी बात, यूनिवर्स ने आपको, जैसे आप सच बताओ ना, आप बड़े कंफर्ट जोन में रहते थे, तो यूनिवर्स ने आपको आपके कंफर्ट जोन में निकाला है। कंफर्ट जोन यहाँ पर ये नहीं, आप बहुत ज्यादा जैसे वेटिंग मोड में बैठे रहते थे, आप शायद आ, जैसे कहते हैं ना कि सोच विचार तो करते थे लेकिन एक्शन नहीं ले पाते थे, ओके। और एक्शन ना लेने की वजह से जैसे बहुत सारी चीजें आपकी वहीं की वहीं रुकी हुई थी, लेकिन यहाँ पर यूनिवर्स ने आपको पता है जो भी आपके सपने थे, ओके, जो भी आप अचीव करना चाहते थे उसकी तरफ जैसे यूनिवर्स ने आपको धीरे धीरे होले होले उसकी तरफ आपको बढ़ाना शुरू करा है, ठीक है। अब आपके अंदर कोई लेजीनेस नहीं है यहाँ पर, अब आप किसी का वेट नहीं कर रहे हो, किसी का आप सोच विचार में दुविधा में यहाँ पर नहीं हो। यूनिवर्स आपको बहुत बैलेंस तरीके से, चाहे सिचुएशन आपके सामने कैसी भी आ जाए, ओके, सिचुएशन कैसी भी हो, चाहे आप आप वो ऐसी भी सिचुएशन आ सकती है कि जहां पर कोई काम आपको ऐसा लगेगा, कोई कह देगा कि असंभव है आपके लिए, इम्पॉसिबल है, आप कर ही नहीं सकते हो, लेकिन आप दिलो दिमाग में इतने बैलेंस हो चुके हो ना कि आपके अंदर इतना कॉन्फिडेंस आ चुका है। सबसे बड़ी बात यह है कि आप आत्मविश्वास से भरे हुए हो, ठीक है। आपके अंदर एक पॉजिटिविटी है, एक ज्ञान है, एक नॉलेज है। जब हमारे अंदर एक आत्मविश्वास और ज्ञान और नॉलेज आ जाता है तो हम किसी भी सिचुएशन से क्या हम निकल सकते हैं, पार कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे अंदर कोई भी डाउट नहीं होता, लेजीनेस नहीं होती। और जब हम ऐसा करते हैं तो ये यूनिवर्स ने करा है आपके साथ, तो वहां पर बहुत सारे रास्ते खुल जाते हैं जहां पर हम हम जो भी अचीव करना चाहते हैं उसे हम अचीव कर सकते हैं।
ओके एंड uh, मैं यहाँ पर thank you universe thank you so much pile number one okay yes physical insights and higher learning yes ठीक है, मैं इन कार्ड को यहाँ पर बता देती हूँ। आपको पाइल नंबर वन जो मैंने आपको बताया ना, आपके अंदर आपने बहुत जो भी एक सिचुएशन में ब्लॉकेज होने की वजह से आपको यूनिवर्स ने बहुत टेढ़े मेढ़े रास्तों से आपको लेकर आए हैं, ठीक है? बहुत बड़े मतलब आपने बहुत लर्न करा है। आप बहुत, ये जो कुदरती था आपके अंदर से, आप कुदरती ब्लास्ट थे पाइल नंबर वन, ओके? लेकिन ब्लॉकेज होने की वजह से और जब हमारे अंदर ब्लॉकेज होते हैं तो हम अपनी सोल से कनेक्ट नहीं हो पाते हो। आपकी सोल बहुत ओल्ड सोल है, जिसके अंदर बहुत ज्ञान है, नॉलेज है, ओके? और आपके लिए बोला जा रहा है कि आपकी सोल ने है ना बहुत कुछ एक्सपीरियंस करा है, बहुत कुछ समझा है, जाना है यहाँ पर। अब यहाँ पर क्या है, अब आप यहाँ पर आगे की तरफ़ बढ़ रहे हो, प्रोग्रेस की तरफ़ यहाँ पर बढ़ रहे हो, अचीव कर रहे हो, अपने सपनों को कैसे पूरा करना है वो उसकी तरफ़ यहाँ पर जान रहे हो, समझ रहे हो, ठीक है? और अपने खुद भाग्य के खुद रास्ते यहाँ पर खोल रहे हो, क्योंकि आप यहाँ पर, मैं सच बताऊँ ना, आप खुद यहाँ पर एक ऐसी सोल हो, मतलब ब्लेस्ड हो, इसीलिए सारी चीजें आपके साथ आ रही हैं पाइल नंबर वन, ओके? क्योंकि आप बहुत ज्यादा स्पिरिचुअल भी हो, आपने बहुत अपने ऊपर यहाँ पर काम करा है, मेडिटेशन करा है, ध्यान करा है, ओके? आपकी थर्ड आई ओपन हुई है पाइल नंबर वन। यूनिवर्स सच बताओ ना, आप भोलेनाथ के भी भक्त हो सकते हो, शिव शक्ति के, काली माँ के भक्त हो सकते हो, इनकी कृपा भी आपके ऊपर बनी हुई है पाइल नंबर वन, ओके? जिसकी वजह से भोलेनाथ और शिव शक्ति ने आपकी थर्ड आई ओपन करी है। अब थर्ड आई जब हमारी ओपन होती है तो हमारे सारे इल्यूजन खत्म हो जाते हैं। सबसे बड़ी बात यह कि इल्यूजन हमारे खत्म हो जाते हैं, हमें मतलब जैसे कहते हैं ना कि सच्चाई नजर आने लगती है, सच क्या है, झूठ क्या है, ओके? आ, सब जैसे छल कपट फरेब, ये सारी चीजें हमें क्लियरली नजर आने लगती हैं, जैसे हकीकत हमें समझ में आने लगती है, ओके? और आप बहुत ज्यादा इंट्यूटिव हो, अपने ऊपर यहाँ पर विश्वास करना है, ओके? और आपके लिए बोला जा रहा है कि जितना ज्यादा आप अपने ऊपर विश्वास करोगे, ठीक है, क्योंकि आप बहुत, आपकी सोल बहुत एक्सपीरियंस कर रखा है, ठीक है, बहुत नॉलेज है, तो अपनी इंट्यूशन के ऊपर बिलीव करना है। इंट्यूशन क्या है? इनर वॉइस, आत्मा की आवाज, मतलब अपने ऊपर उतनी ही ज्यादा आप देखोगे कि अपने, आ, अपने भाग्य के रास्ते खुद यहाँ पर खोल रहे हो। Can comparison and <laughs> Invitation pro purpose, okay, cosmic gateway, okay. Pile number one मैं आपको बता दूं क्योंकि आप ब्लेस्ड क्यों हो आप पाइल नंबर वन, क्योंकि आपके अंदर है ना, सच बताओ ना आ, कि आपके अंदर एक, आप एक ऐसी सोल हो, आ, एक स्टार सीड्स कैसा होता है जो कि दूसरों से बहुत अलग होता है। स्टार सीड्स हमेशा दूसरों की हेल्प करना, ओके, उसके अंदर करुणा होती है, दया होती है, बहुत यूनिक सोल होती है, बहुत ही आ, मतलब आप खुद सोचते होगे कि मैं ऐसा क्यों हूँ, औरों की तरह मैं क्यों नहीं हूँ यहाँ पर, ओके। आपके अंदर एक बहुत डिवाइन लव है आपके अंदर, अनएक्सपेक्टेड प्रेम करना सभी से यहाँ पर करना, चाहे आपके साथ वहां पर कुछ भी हो, इससे आपको कोई मतलब नहीं होता है, ओके। क्योंकि आपके अंदर जैसे कहते हैं ना कि कॉस्मिक, ओके, यूनिवर्स की एक ऐसी ऊर्जा है, एक ऐसी तरंगे हैं आपके अंदर जो आपको बहुत ज्यादा इफेक्ट आपके ऊपर आता है। यहाँ पर आपकी थर्ड आई ओपन है, इसलिए आपका जैसे मैं आ, आपकी जो आ, आप जो भी सोचते हो, जो भी विचार करते हो, वो बहुत यूनिवर्स तक पहुंचती है, ओके। आपके आपके जो थॉट्स है ना, वो एक चुंबक की तरह यहाँ पर काम करते हो, और जिसकी वजह से आप बहुत पावरफुल सोल बन चुके हो। पाइल नंबर वन में यहाँ पर आपको बताना चाहती हूँ, जिसकी वजह से आपकी लाइफ में बहुत चेंजेस और बहुत मेरेकल्स होंगे, ओके। और यहाँ पर एक the divine director, okay, card यहाँ पर आया जिसमें आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपको शायद पता नहीं है, लेकिन आप यूनिवर्स आपको बहुत ज़्यादा गाइड करते हैं, बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, आप बहुत ज़्यादा गाइडेड पर्सन हो, सोल हो। और यहाँ पर जो कुछ भी चेंजेस हो रहे हैं, जो भी बदलाव हो रहे हैं आपकी लाइफ में, ये आपके पर्पस, क्योंकि आप एक स्टार सीड्स हो, आपके लाइफ पर्पस के लिए हो रहे हैं, आपकी खुशी के लिए हो रहे हैं, क्योंकि आप, आपके अंदर एक डिवाइन लव है। जब तक आप अपने अपने गिफ्ट्स को, आपके अंदर बहुत गिफ्ट्स हैं, यूनिवर्स ने आपको सब कुछ दे रखा है, जब तक आप उसे शेयर नहीं करोगे आपकी सोल खुश नहीं हो सकती है, ओके। ये आपका लाइफ पर्पस भी है पाइल नंबर वन, और ये जो कुछ भी हुआ है एक यूनिवर्स की प्लानिंग के तहत आपके साथ किया गया है, ओके, जिसे आपको जानना और समझना जरूरी है कि ये क्यों हुआ, किस लिए हुआ, या आपकी सोल की खुशी के लिए हो, हैप्पीनेस के लिए हुआ है, ओके। एंड uh, मैं यहाँ पर चक्रा से बस और लूंगी। Thank you universe, thank you so much.
कौन से ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है? Pile number one, enlightenment, yes, ईश्वर की कृपा तो डेफिनेटली आपके ऊपर बनी हुई है। और आपको यूनिवर्स, सच बताओ ना, यूनिवर्स, ईश्वर, परमात्मा अब आपको बहुत, मतलब पूरा क्लियरली आपको, मुझे ऐसा लग रहा है ना, आप अनुभव करते हो, फील करते हो और महसूस करते हो। पहले आप शायद उन सब चीजों से वंचित थे। ओके, तो कौन से ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है? आप एक बहुत मासूम से बच्चे हो। ओके, और जब एक मासूम सोल किसी एक नई जर्नी पर निकलती है, ठीक है, क्योंकि अब आप प्रकाश में हो, ठीक है, जो भी अंधकार थे आपके भीतर बाहर और या आपकी जर्नी या आपके लाइफ पर्पस पे, ठीक है, जो भी अंधकार थे वो सब आपके प्रकाश में यहाँ पर बदल गए हैं। ठीक है, अब आप एक प्रकाश में खड़े हुए हो। एंजल्स और यूनिवर्स की गाइडलाइंस आपको पूरी तरीके से यहाँ पर मिल रही है। ठीक है, और आपको जैसे कहते हैं ना कि वो धीरे धीरे आगे की तरफ लेकर जा रहे हैं। मेरेकल्स यहाँ पर अब आपकी, जैसे कहते हैं ना कि अब आपकी लाइफ में, सच बताओ ना, आप प्रकाश में हो। अब यहाँ पर यूनिवर्स ने आपको बहुत ज्यादा ब्लेसिंग्स, बहुत ज्यादा गिफ्ट हैं आपके पास, तो वो अब यहाँ पर जैसे कहते हैं ना कि अब उनको आप उजागर करने वाले हो। आपके अंदर जो भी क्रिएटिविटी है, नॉलेज है, वो अब आपके साथ, क्योंकि वो बाहर आ रहे हैं आपके, ठीक है। तो अब ये मेरेकल्स, सच बताओ ना, जैसे कहते हैं ना कि कोई बोतल <laughs> कोई अपने, कोई अपनी सच्चाई को, अपनी हकीकत को, अपने आ, अपने असली रूप को बाहर लेकर आ रहा है, ठीक है, जो जिसकी वजह से आपकी लाइफ में यहाँ पर मेरेकल्स होंगे। एंड वेस्ट, यस, यूनिवर्स जैसे आपको सच बताऊं ना, यूनिवर्स आपको बहुत ज्यादा, बहुत एक ऐसी ब्लॉकेज से आपको बाहर निकाल कर लाए हैं जहां पर आपकी तमाम blessings, okay, spiritual gifts block हुए पड़े थे, जिसकी वजह से आप अपनी आ, अपनी लाइफ में कुछ नया नहीं कर पा रहे थे या कुछ बेहतर नहीं कर पा रहे थे, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम, परेशानियां आप फेस कर रहे थे। ओके, लास्ट कार्ड में यहाँ पर देखिए बिटर स्वीट, यस, यहाँ पर एंजल्स और यूनिवर्स आपको बहुत कुछ यहाँ पर आ, जो भी आपके सपने हैं, जो भी आप अचीव करना चाहते हो, ठीक है, जो भी आपके अंदर स्पिरिचुअल गिफ्ट्स हैं, यूनिवर्स आपको जैसे कहते हैं ना कि रोता हुआ या टेंशन में या इस तरीके से नहीं देखना चाहते। वो अब आपको सच बताओ ना, आपकी लाइफ में आपको एक प्रकाश की तरफ और एक मेरेकल्स और एक कुछ ऐसे ऑफर्स, अपॉर्चुनिटीज आपकी तरफ लेकर आ रहे हैं, जिसकी वजह से आपकी लाइफ में बहुत चेंजेस होंगे। आप अपने लाइफ पर्पस की तरफ जाओगे, एक प्रोग्रेस की तरफ यहाँ पर जा रहे हो। ओके, तो ये एक बहुत बड़ा मैसेज है पाइल नंबर वन आपके लिए।
ओके तो पाइल नंबर वन में इस रीडिंग को यहीं पे क्लोज करती हूँ। आई होप आपसे रिजोनेट हो। अगर होती है तो please like comment subscribe and thank you thank you so much and bye जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। हाय पाइल नंबर टू तो जिसने भी ये नंबर है वन और कार्ड का नाम है अर्थ मैजिक जिसने भी चूज़ किया है उसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। और pile number two please video को लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर किया करो। जिसे भी पर्सन रीडिंग चाहिए, मैंने अपना WhatsApp number description box में मेंशन कर रखा है तो वहाँ से आप देख सकते हो ओके और पाइल नंबर टू यहाँ पर कौन से ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है pile number two okay pile number one में तो यूनिवर्स और भोलेनाथ शिव शक्ति की असीम कृपा थी पाइल नंबर वन पे तो। पाइल नंबर टू मैं एक बात बताऊँ आपको, वो एक स्टार सीड्स थे और आप एक, जैसे कहते हैं ना कि एक अर्थ एंजल हो आप। मैं सच बताऊँ कि अर्थ एंजल क्या होते हैं, जो अर्थ पर ही रहते हैं, लेकिन इंसानों का ही रूप होता है, ओके। जो ये अर्थ एंजल ऐसे होते हैं पाइल नंबर टू, जहाँ पर इन्हें इसलिए ही भेजा जाता है, ओके। सब अपनी अपनी सिचुएशन से यहाँ पर ले लेना ताकि आप इस अर्थ पर आओ और इस अर्थ को, सच बताओ ना, इस अर्थ को आ, जो भी जैसे कहते हैं ना कि जिस चीज़ की भी ज़रूरत होती है, जैसे नेचर होता है, ओके, नेचर होता है, बहुत कुछ ऐसी आ, ऐसी खगोलीय चेंजेस होते हैं, बदलाव होते हैं इस नेचर में, जिसे जानना समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आ, मतलब यहाँ पर अर्थ, ओके, अर्थ में यहाँ पर ऐसा नहीं है कि अर्थ को किसी की ज़रूरत हो, अर्थ को किसी की ज़रूरत नहीं है, लेकिन नेचर, प्रकृति, हमारा कुछ कर्तव्य होता है, कुछ धर्म होता है कि जहाँ पर जितना अर्थ हमें दे रहा है, ओके, उतना ही हमें भी अर्थ को देने की ज़रूरत है। यहाँ पर बैलेंस की ऊर्जा मैं यहाँ पर देख रही हूँ, मतलब जितना पाइल नंबर वन, ओके, आप एक अर्थ एंजल हो, आपके लिए मैसेज यहाँ पर यही आ रहा है कि आपकी कुछ जिम्मेदारियां, आपकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जितना आप अर्थ से ले रहे हो, अर्थ से आप ऑक्सीजन ले रहे हो, ठीक है, आपको जीने का एक माध्यम आपको मिल रहा है वहां से। अगर ये ना हो, नेचर ना हो, तो कोई वजूद ही नहीं है हमारा इस अर्थ पर, ठीक है। तो आपको भी उतने ही, ठीक है, उतना ही अर्थ को देने की यहाँ पर जरूरत है, क्योंकि ये आपका, जैसे कहते हैं ना कि आपका एक लाइफ पर्पस है पाइल नंबर टू, ओके। आप अर्थ पर, आप अर्थ पर बहुत किसी एक बहुत बड़ा वजूद से आए हो, किसी एक बहुत बड़े उद्देश्य के साथ आप यहाँ पर आए हो, ओके। जैसे अर्थ को स्वर्ग जैसा बनाना, ओके। अर्थ पर मतलब आ, जितना ज्यादा आप पाइल नंबर टू अर्थ से आप कनेक्ट रखोगे आप अपने आप को, आप ये भी देखना कि उतनी ही प्रोग्रेस की तरफ यहाँ पर जा रहे हो, उतने ही चेंजेस आपकी तरफ यहाँ पर हो रहे हैं पाइल नंबर टू, ओके। आपकी जैसे मैं सच बताऊँ ना, पाइल नंबर टू आपको वॉकिंग करना है ना, नेचर में जाना और नेचर के साथ अपना कनेक्शन बनाकर रखना, ये आपके लिए कंपलसरी है, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ओके। और नेचर से ही आपकी, मैं सच बताऊँ ना, जो कुछ भी छुपा है ना आपका, वो नेचर में ही छुपा हुआ है। जितना ज़्यादा आप ग्राउंडेड रहोगे, नंगे पैर से आप अर्थ पर टहलोगे, मतलब ज़मीन पर आप नंगे पैर चलोगे, उतनी ही अर्थ की ऊर्जा को आप रिसीव करोगे, उतनी ही चेंजेस और अपने अपने उद्देश्य की तरफ यहाँ पर बढ़ोगे, क्योंकि जो कुछ भी मिल रहा है ना आपको अर्थ से मिल रहा है पाइल नंबर टू, ओके। तो इस बात को आपको ध्यान रखने की जरूरत है, okay. And pile number two, आपका, आपके कुछ पैरों में दर्द वर्द भी रहता है, शायद आप पैरों के कुछ प्रॉब्लम से गुजर रहे हो, ठीक है। तो आपके लिए बोला जा रहा है कि थोड़ा सा आप बाहर जाओ, वॉकिंग करो, नेचर से कनेक्ट होने की कोशिश करो। टू कार्ड्स यहाँ पर निकल रहे हैं, ओके। ये दोनों कार्ड्स वही आ गए हैं। पाइल नंबर फर्स्ट कार्ड आपका आया था ये, सेकंड ये, थर्ड ये, ये two cards pile number one के आ गए हैं, ठीक है। तो फर्स्ट कार्ड है यहाँ पर three of cups and magician and page of pentacles. Hmm pile number two, यहाँ पर मैंने बोला ना कि आप जितना ज्यादा मैसेज बताओ ना, अपने आप को अर्थ से कनेक्ट रखोगे आप अपने आप को, उतनी ही आपकी लाइफ में ब्लेसिंग्स आएंगी, ठीक है, उतनी ही आपकी लाइफ में खुशियां आएंगी, ओके। उतनी ही, जैसे कहते हैं ना कि कारण, खुशी का कोई कारण नहीं होता है, किसी भी चीज का कोई वजूद नहीं होता है, लेकिन खुशी कहाँ से आ रही है, कैसे आ रही है। पाइल नंबर वन, आप जितना ज्यादा आप जिसे आपके ऊपर कौन सी ईश्वरी कृपा है, यहाँ पर ईश्वर की कृपा मैं यहाँ पर ये देख रही हूँ कि पाइल नंबर वन, आप आपका जो नजरिया अभी तक अपने खुद के प्रति था वो सब कुछ चेंज होने वाला है यहाँ पर, ओके। एक बहुत बड़े चेंजेस से, बहुत बड़े बदलाव से यहाँ पर आप गुजरोगे, क्योंकि जो भी चीजें आपके साथ में, जैसे कहते हैं ना कि गलत वे में हो रही थी, अब वो जैसे कहते हैं ना कि राइट डायरेक्शन में आपकी तरफ यहाँ पर जाने वाली हैं।
ओके? और जब हम एक सही दिशा की तरफ जाते हैं तो बहुत कुछ चीजें हमारी आ, मतलब यहाँ पर पलटने लगती हैं, बदलने लगती हैं यहाँ पर। सबसे पहले तो आपका खुद के प्रति अपना नजरिया यहाँ पर चेंज हो रहा है, ठीक है। और जब हमारा खुद के प्रति एक नजरिया चेंज होता है तो हम बहुत अपने जीवन में, जैसे कहते हैं ना कि एक नए नए डिसीजन, नई नई अपॉर्चुनिटीज की तरफ यहाँ पर बढ़ते हैं। खास तौर पे खास जैसे कहते हैं ना कि कुछ अहम निर्णय और डिसीजन जो कि आपको आपकी खुशियों से जोड़ते हैं, जो कि आपको आपकी ब्लेसिंग से यहाँ पर जोड़ते हैं। ओके, मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई यहाँ पर डांसर है, नृत्य करता है, और कोई यहाँ पर म्यूजिक लवर है, ओके, जो आपको खुशी देता है, जो कि यहाँ पर मैं सच बताऊँ ना, एक जिसमें भी आपको ज़्यादा खुशी मिलती है, कहाँ से आपको सबसे ज़्यादा हीलिंग मिलती है, खुशी मिलती है, वहां से अपने आप को कनेक्ट रखने की जरूरत है। कौन से ईश्वर की कृपा आपके ऊपर यहाँ पर बनी हुई है? ईश्वर की कृपा तो है ही आपके ऊपर। पाइल नंबर टू, क्योंकि आप एक अर्थ एंजल हो, ठीक है। पाइल नंबर टू, जितना ज्यादा आप स्पिरिचुअल हो उतनी ही ज्यादा आप ग्राउंडेड भी हो, ठीक है। पहले आप चीजों को शायद सही सही तरीके से आप नापतोल नहीं कर पाते थे, सही जगह आप, सटीक जगह आप अपना निशाना बिठा नहीं पाते थे, ठीक है। तो अब आपका निशाना भी लग रहा है और बैलेंस भी हो आप यहाँ पर, ओके। ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बहुत है, आपके ऊपर के चक्रास और नीचे के चक्रास बहुत ज्यादा हील है, जिसकी वजह से आप अपनी, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप आ, सिंगर भी हो कोई यहाँ पर, बहुत बहुत अच्छी सिंगिंग करते हो, आ, आपकी वाणी में मधुरता है, ठीक है, बोलते बहुत अच्छा हो आप, डांस भी काफी अच्छा करते हो, सिंगिंग काफी अच्छी करते हो आप यहाँ पर। तो जो भी आपके गिफ्ट्स हैं, ठीक है, एक जैसे कहते हैं ना कि ये इन गिफ्ट्स को लेकर आप अब उसके ऊपर कुछ निर्णय डिसीजन लेते हुए आप आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ रहे हो, ओके। एक ये जो कार्ड है नंबर वन मैजिशियन का कार्ड यहाँ पर पाइल नंबर टू, ये मुझे यहाँ पर ये बता रहा है कि अब आप किसी का वेट नहीं कर रहे हो, किसी का इंतजार नहीं कर रहे हो, आपको चीजें बहुत बैलेंस हो, इसलिए बहुत चीजों को आपको क्लियरली समझ में आ रहा है। और जैसे कहते हैं ना कि आ, मतलब बारी बारी है ना, बारी बारी आप अपनी एक क्रिएटिविटी को उठा रहे हो और आप उसके आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ रहे हो। सिंगिंग हो, सिंगिंग भी हो यहाँ पर, मल्टीपर्पज में यहाँ पर देख रही हूँ, आप सिंगर भी हो, डांसर भी हो और म्यूजिक भी करते हो आप यहाँ पर, ठीक है। तो ये ये सब चीजें जैसे कहते हैं ना कि बैलेंस होने की वजह से आप अपनी लाइफ में बहुत सारी ब्लेसिंग्स को आप निमंत्रण दे रहे हो, बहुत कुछ अचीव कर रहे हो आप यहाँ पर, ओके। ये एक बहुत बड़ी कृपा है आपके ऊपर, बहुत बड़ी ब्लेसिंग्स है आपके ऊपर कि आप मतलब अपना सही टाइम पे सही निर्णय, सही डिसीजन लेते हुए आप बहुत कुछ अचीव कर रहे हो आप अपनी लाइफ में, जिसकी वजह से आपकी लाइफ में बहुत बड़ी ब्लेसिंग्स आ रही है, बहुत ज्यादा खुशी भी आ रही है, okay. And pile number two, हाँ थ्री तीन कार्ड तो उसी के आगे पाइल नंबर वन के ही आ चुके हैं यहाँ पर। पाइल नंबर टू मैं आपको एक बात बताऊँ कि एक आप, एक जैसे कहते हैं ना कि <laughs> आप अपनी लाइफ में, मैं सच बताऊँ ना, बहुत कुछ मतलब बदलना चाहते थे अपनी लाइफ को, चेंज करना चाहते थे, वो हर तरीके से चेंज करना चाहते थे, ठीक है, आ, हर मतलब हर वे में चेंज करना चाहते थे। लेकिन जिस मतलब कहते हैं ना कि ये भी चेंज होना चाहिए मेरी लाइफ में, ये भी बदलना चाहिए, ये भी बदल, पूरी लाइफ को आप बदलना चाहते थे। हर चाहे करियर हो, चाहे लव लाइफ हो, चाहे प्रोफेशनल लाइफ हो, चाहे स्पिरिचुअल लाइफ क्यों ना हो आपकी यहाँ पर। तो मैं सच बताऊं ना, ईश्वर की कृपा आपके ऊपर इस कदर बनी हुई है कि आप अपनी लाइफ को, चाहे आपकी लाइफ लाइफ और प्रोफेशनल, सब चेंज कर रहे हो आप अपनी लाइफ में। क्योंकि यहाँ पर जैसे कहते हैं ना कि ईश्वर से आ, कैसे प्रेयर किया जाता है, ठीक है, अपने आप को कैसे खुश रखा जाता है, कैसे बैलेंस किया जाता है, ठीक है, ये जैसे कहते हैं ना कि आपने उस चीज को जैसे बहुत गहराई से जाना है, समझा है, ठीक है, और जैसे आपने जैसे कुछ हासिल करा है अपनी लाइफ में, कुछ हासिल इसलिए किया है कुछ बड़ा करने के लिए, कुछ बेहतर करने के लिए, अपनी जिंदगी को चेंज करने के लिए। ओके, ये एक बहुत बड़ी कृपा है आपके ऊपर यहाँ पर। ओके, यहाँ पर आपकी मैं सच बताऊं ना, आप किसी बहुत बड़े ब्लॉकेज से भी बाहर निकले हो, बहुत बड़ी दुविधा से भी आप बाहर निकले हो। अब आप कहाँ जा रहे हो? एक प्रकाश की तरफ जा रहे हो, और एक आ, क्योंकि आप बहुत ज्यादा ग्राउंडेड पर्सन हो, अर्थ एंजल हो आप यहाँ पर। अर्थ पर रहकर मैं सच बताऊं, पाइल नंबर टू, आप अर्थ की, ठीक है, जितना भी सुख है इस पृथ्वी का, उतना सारा सुख आपको आपकी डेस्टिनी में लिखा है और वो मिलकर रहेगा आपका। चाहे आपके आपके रिश्तों में कुछ खटास आ रही है, आपके रिश्तों में हारमोनी नहीं आ रही, तो आपके रिश्तों में आपको मतलब बहुत प्रेम आपको मिलेगा, मिलेगा आपको फ्यूचर में मिलेगा आपको, ठीक है। अगर आपके फाइनेंशियली कुछ ब्लॉकेज हैं आपके, अर्थ की बता रही हूँ, इस अर्थ पर क्या सुख होता है, प्रेम का, पैसों का, ठीक है, और पृथ्वी पर रहकर आप ईश्वर को भी महसूस करोगे, इतना भी मैं बता रही हूँ आपको, क्योंकि बैलेंस हो, जो इंसान बैलेंस रहता है, ठीक है, प्रोफेशनल लाइफ और अपनी पर्सनल लाइफ, ठीक है, उसे बैलेंस कर लेता है, तो वो हर चीज में बड़ा अच्छे से ताल तालमेल बिठा लेता है, ठीक है, वो ईश्वर को भी प्राप्त कर लेता है और अर्थ के अर्थ पर रहकर है ना, जैसे कहते हैं ना कि तमाम सुख सुविधाएं कैसे हासिल करनी है, कैसे चेंज करना है अपनी लाइफ को, वो सब भी अचीव कर लेता है। तो ये बिना ब्लेसिंग्स के नहीं होता है। ओके, ये एक बिना ब्लेसिंग्स के आप आगे चल ही नहीं सकते, क्योंकि आप अर्थ एंजल हो। ओके, इसलिए आपको ये सब इतनी सारी ब्लेसिंग्स आपको मिल रही है। Pile number one, sorry pile number two.
कौन से ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है? Pile number oh God, thank you universe, thank you, thank you so much. We are the world. मैंने बोल रही हूँ ना यहाँ पर आप अपनी एक, जैसे आपका कोई ऐसा छोटा सपना नहीं था pile number one, sorry pile number two, आपका सपना था कि आप अपने आप को पूरी तरीके से बदलना चाहते हो, आप अपनी लाइफ को पूरी तरीके से चेंज करना चाहते हो, ठीक है। तो यहाँ पर ईश्वर की कृपा से इतनी आपके, इतना चेंजेस आपकी लाइफ में यहाँ पर आ रहा है कि अब आप देखोगे कि शायद आप, अगर आप देखोगे, चेंज को महसूस करोगे, बदलाव को महसूस करोगे, तो सब कुछ बदलता हुआ आपको नजर आएगा, हर चीज आपको बदलती हुई यहाँ पर नजर आएगी। सबसे बड़ी बात कि चेंजेस आपको अपने भीतर, अपने अंदर यहाँ पर आएगा। ओके, पहले बहुत ज्यादा, जैसे कहते हैं कि आपने अकेलापन बहुत ज्यादा फील करा है, लेकिन अब यहाँ पर आपके रिलेशन में, सच बताओ ना, रिलेशन में बहुत हार्मनी आ रही है। अब आप अकेले नहीं हो, अब आप आपकी सोल फैमिली, आपके सोलमेट, आपके अपने रिश्ते, इन सब के साथ यहाँ पर टाइम स्पेंड कर रहे हो। आपकी लाइफ में सेलिब्रेशन आ रहा है। ओके, एंड uh, यहाँ पर सॉरी मैंने बोला ना अकेले बहुत ज्यादा, लेकिन अब आप अकेले नहीं हो। Okay, consciousness and one card और लूंगी मैं यहाँ पर, आइसोलेशन। <laughs> मैं सच बताऊं ना, एक ये क्यों आपने अपनी लाइफ को चेंज करना चाहा, मतलब इतनी ऐसी सिचुए बहुत जो ब्लॉकेज था आपका, एक ऐसी सिचुएशन में थे कि जहां पर आप आइसोलेशन, ओके, अगर सच बताऊं ना, अगर आप अर्थ एंजल है ना, अगर नहीं होते आप, तो आप बहुत सारी चीजों को आप समझ नहीं पाते हैं। ओके, अगर आप अपने भीतर नहीं झांकते, अपने आप को चेंज नहीं करते, अपने अंदर खुद परमात्मा को महसूस नहीं करते, तो वो ब्लेसिंग्स आपको नहीं मिलती। जब हम अपने भीतर काम करते हैं, ठीक है, अपने आप से कनेक्ट होते हैं, ठीक है, बहुत जैसे कहते हैं कि कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें अपने आप को ही शांत करना पड़ता है, क्योंकि जो हम सोचते हैं, ठीक है, जो हम जानते हैं, या हम किसके लिए परेशान हो रहे हैं, क्या हमारी लाइफ की परेशानी, क्या दुख है, क्या संकट है, क्या बाधाएं हैं, जरूरी नहीं है कि उसको बाहरी तौर से ही शांत किया जाए, ठीक है। कुछ परेशानी, कुछ दिक्कत ऐसी होती है कि जहां पर हमें खुद के अंदर को शांति को महसूस करना पड़ता है, उसे खुद से शांत करना पड़ता है, और ये इतना आसान नहीं होता है, और वो आपने किया है यहाँ पर। जैसे अपनी परेशानी को जैसे आपने अपने अंदर झांक कर, है ना, उसे कंप्लीट यहाँ पर करा है। किसी बहुत बड़े एक, जैसे कहते हैं कि एक ड्रामा से आप बाहर निकले हो, अकेलेपन से आप बाहर निकले हो, बहुत ज्यादा आपकी, मैं सच बताऊं ना, आपकी हीलिंग भी हुई है।
ओके, हीलिंग भी हुई है आपकी, जिसकी वजह से अब आपकी लाइफ में, आपके रिलेशन में, आपकी प्रोफेशनल लाइफ में, आपकी लव लाइफ में बहुत चेंजेस हो रहे हैं आपकी, ठीक है। ये और ये कौन से ईश्वर की कृपा आपके ऊपर है यहाँ पर, ईश्वर की कृपा तो अगर देखो आप, अगर आप ये जो चेंजेस हो रहे हैं ये भीतर से हो रहे हैं आपके, और इसीलिए आप इतना चेंजेस देख पा रहे हो। और ईश्वर की कृपा तो यहाँ पर ये है कि आपने जैसे ईश्वर को अपने अंदर जगाया है, ठीक है, अपने अंदर महसूस करा है, अपने अंदर यहाँ पर जाना है। ओके, किसी की कुंडली अवेकनिंग हुई है भाई यहाँ पर, divine order and charity. Okay, life force इसको नहीं लूंगी मैं, हो गए थ्री कार्ड्स, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सच बताऊँ ना कि जब हम अपने ऊपर काम करते, अपने चक्रास के ऊपर काम करते, तो हमारी कुंडली अवेकनिंग होती है। जब हमारी कुंडली अवेकनिंग होती है, हमारे चक्रास हील होते हैं, हमारे अंदर के ब्लॉकेज हील होने लगते हैं, ठीक है, और रिलीज हो जाती है सारी नेगेटिविटी। वहां पर क्या होता है, हमारी कुंडली अवेकनिंग होती है, ठीक है। तो तब आप अपनी सच्चाई को यहाँ पर जान पाते हो, ओके। और आप rise of the darkness, the light is here, ठीक है। यहाँ पर जब कुंडली अवेकनिंग होती है हमारी, तब हम अपने भीतर से हमारी सोल एक जागती है, जो एक बहुत बड़े डार्कनेस से निकल कर लाइट की तरफ, प्रकाश की तरफ यहाँ पर आती है, ओके। और आपको इस वक्त यहाँ पर यह महसूस करने की जरूरत है, यहाँ पर आया है कार्ड कि आपके अंदर सच बताओ ना कुछ कुछ चीजें ऐसी हैं जहां पर आपको आपकी ब्लेसिंग्स के तौर पर दी गई हैं, ठीक है। और वो चीजें अब आपकी यहाँ पर एक लेसन के रूप में, ओके, ओपन होने वाली हैं, ओके। एंड uh, मैं यहाँ पर एंजल से लूंगी। Thank you universe, thank you so much. Pile number two, okay, यहाँ पर hot list and door to value. कौन से ईश्वर की कृपा यहाँ पर हो रही है आपके अंदर? आ, सच बताओ ना कि आपका आपका जो सबकॉन्शियस माइंड है, ठीक है, आपने अपने सबकॉन्शियस माइंड की नेगेटिविटी को रिलीज करा है और उसके ऊपर विजय आपने हासिल करी है। और वो वो कैसे हुआ है? मेडिटेशन करने से, ध्यान करने से, ठीक है। आप इतने पावरफुल बन चुके हो कि ईश्वर की कृपा से ही हुआ है सब कुछ।
कि आप किसी भी चीज में, जैसे कहते हैं ना कि आप एक्शन ले रहे हो, रेडी हो, आप यहाँ पर तैयार हो किसी भी नेगेटिविटी को कट करने के लिए, उससे बाहर निकलने के लिए और अपने रास्ते, अपनी किस्मत के दरवाजे आप खुद यहाँ पर बनाने के लिए। ओके, पाइल नंबर टू, तो पाइल नंबर टू में इस रीडिंग को यहीं पे क्लोज करती हूँ। आई होप आपसे रेजोनेट हो, अगर होती है तो please like, comment, subscribe and thank you, thank you so much and bye. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव।